दोस्तों जब से खवर आया है कि इंडियन यारफोर्स के द्वारा और अतिरिक्त मतलब करिवन 100 एडिशनल तेजस मार्क वान ए यारक्राप्टो को अपने बेड़े के लिए पर्चेस किया जाएगा तफ से ही तेजस मार्क वान ए यारक्राप्टो को लेके अलग-अलग तरी इंडियन यारफोर्स के जो तेजस मार्क वान ए यारक्राप्ट है इसका एक बहुत ही ओछ ऐँज़ एमउंट में order हुआ है और इस कारण के वज़ा से इन यारक्राप्टो के चालीस यारक्राप्टो के प्रोड़क्शन के बाद इन यारक्राप्टो के जो टिकनलोलजी है उसे अपग्रेड करना चाहिए जिससे की तेजस मार्क वान ए एरक्राफ तैयार होने के साथ साथ अपग्रेड़ भी रहेगा तो उही पे एरक्राफ्टों के प्रोडक्शन लाइन को लेके जो खवर है उसमें दावा किया जा रहा है कि एडिशनल एरक्राफ्टों के ओडर के साथ अब तेजस मार्क वान ए एरक्राफ्टों के जो प्रोडक्शन लाइन है वो साल 2030 के बाद भी कंटिनू चालू रहेगा इंडियन एर फोर्स के रिटायर एर कॉमोडर कामिरंदा मुथनाई पुनपपा जोकी नैशनल फ्लाइट टेस्ट सेंटर के हेड भी रह चुके ह गया कि जिस तरीके से इंडियन एर फोर्स को टेकनिकल एवलुएशन का जरूरत है और जिस तरीके से दिन वद दिन टेकनोलोजी में परिवर्तन आ रहा है उसे देखते हुए एडिशनल टेजस मार्क वान ए एरक्राफ्टों को भी लगातार अपग्रेड रखना फेज वाई फेज इसके प्रोडक्शन में ही एरक्राफ्टों को अपग्रेड मतलब टेकनोलोजी कली अपग्रेड करते रहना चाहिए असल में रिटाइड एर कॉमोडर पुनपा के तरफ से जिन बातों को कहा गया वो काफी सिंपल बात है लेकिन काफी इंपक्टफुल है उन्होंने अपने experience को इस्तमाल करते हुए एक बहुत बड़ा suggestion दिये है और उनका कहना है कि Indian Air Force को इन सभी इरक्राफ्टों को एक ही तर्च पे reproduce करके अपने बेडे में शामिल नहीं करना चाहिए जिससे कि आखरी के जो इरक्राफ्ट होगा वो भी पहले के इरक्राफ्टो Indian Air Force में शामिल होगा और आखरी के जो इरक्राफ्ट होगा वो पहले के इरक्राफ्टों के मुकाबले में बहत्रीन होगा जिससे कि सभी इरक्राफ्टों को एक साथ फिर से अपग्रेट करने का जुरूरत नहीं पड़ेगा एर कॉमोडर पुनपपा के तरफ से अपने बयान में इससे और सिंप्लिफाई करते हुए ये बताया गया है कि कम से कम 40 एरक्राफ्टों के प्रोडक्शन के बाद टेक्नोलोजिकल अफग्रेशन करना चाहिए जिससे कि Indian Air Force हमेशा ही टेक्नोलोजिकली सुपिरियोर रहेग अगर दोसो ये बाद तो सही है कि 183 जो एरक्राफ्टों का ओर्डर है इन और एरक्राफ्टों के ओर्डर को पूरा करने के लिए करीब करीब एक दशक के समय लग सकता है और दोसो ऐसे में अगर साल 2033 में Indian Air Force को अपना आखरी टेजस मार्क वान ये एरक्राफ्ट मिलता है और इन ये एरक्राफ्टों में कोई भी अफग्रेशन नहीं होता है तो साल 2033 में उसी टेक्नोलोजी का येरक्राफ्ट मिलेगा जो साल 2023-24 में Indian Air Force में इंडियूज होगा। पर अगर हर 40 यार्क्रेप्टों के बाद यार्क्रेप्टों को अपग्रेट किया जाता है, मतलब हर 2 साल के बाद यार्क्रेप्टों में अपग्रेशन के तहट नए हार्डवर और नए सॉफ्टवरों को जोड़ा जाता है, जो कि Continuously Hindu Sun Aeronautics Limited और Aeronautical Development Agency के द्वारा इवॉल कि तब Indian Air Force अपने पुराने तेजस मार्कवान ये एर्क्रेप्टों के अपग्रेशन के तरफ फोकस कर सकेगा, अब दोसों Indian Air Force में बड़े संख्या के एर्क्रेप्टों को शामिल करना ही, इंडिया का प्राइमरी गोल नहीं है, बलकि इसके साथ साथ ये एर्क्रेप्टों जा रहा है, पर देखना ये है कि Hindu Sun Aeronautics Limited के तरफ से कैसे इन चीज़ों को लेके काम किया जाता है, हाला कि अगर देखा जाए तो दोस्तों इस तरीके के practices कई सारे aerospace engineering कमपनियों के तरफ से किया जाता है, जैसे कि अगर Lockheed Martin को देखा जाए तो Lockheed Martin आज से 50 साल पहले से ही F F-16 Aircrafto का निर्मान कर रहा है, लेकिन हर कुछी सालों के अंदर F-16 Aircrafto के अलग-अलग Block version को introduce किया जाता है, जो basically इन Aircrafto के एक Upgrader version होता है, जिसमें Airframe और ज्यादातर component तो पुराने version का ही होता है, लेकिन कुछ नए technological evolution करते हूँ, इसमें कुछ नए software's और hardware's को लगा जाता है, ताकि ये नए generation के challenges को भी counter कर सके, अब दोसों वही पे Tejas Mark 1 A Aircrafto के जबसे additional 100 Aircrafto का order का खवर आया है, तब से इसके production rate और इसके production capacity को लेके भी अलग-अलग खवर आ रहा है, और ऐसे ये खवर में दावा किया जा रहा है कि additional Tejas Aircrafto के order के वदौलत, ये जो Tejas Aircrafto के Mark 1 variant के production line है, ये साल 2030 के बाद भी active रहेगा, अब पहले के जो 83 Tejas Aircrafto का order किया गया था, तब ये बताया गया था कि सभी Aircrafto के जो delivery है, वो साल 2028 तक संपूर्ण कर लिया जाएगा, जिससे की तब ये ही अंदाजा लग रहा था कि साल 2028 के बाद इस production facilities को बंद कर दिया जाए, और Aircrafto के order आने के तुरंद बाद ही, ये तो बात साफ हो चुका है, कि ये production facility आने वाले कुछ और साल तक चलेगा, लेकिन कितने साल तक चलेगा, ये संपूर्ण रूफ से defend करता है, कि Indian Air Force के द्वारा कब additional Aircrafto को लेकि order प्लेस किया जाता है, और ये Aircrafto के production rate हिंदू सन एर्ण लिमिटेड के तरफ से कितना साल आना रखा जाता है, फिलाल अगर तेजस Mark 1A Aircrafto के order को देखा जाए, तो इसमें फिलाल production rate करिवन 16 Aircrafto पर एर है, लेकि नासिक के जो plant है, ये तयार होने के बाद ये दावा किया जा रहा है कि production rate में increase हुआ है, हाला कि नासिक के plant से Aircrafto बनक वही पर कुछ जगाओ में बताया जा रहा है कि 24 Aircrafto पर एर होगा, अब दोसो additional Aircrafto के order के बाद बताया जा रहा है कि production rate को बढ़ा के 30 Aircrafto पर एर के दरपे इन Aircrafto को produce किया जाना है, और दोसो साल 2028 में अगर तेजस Mark 1A Aircrafto के पहले batch का सभी Aircrafto का order हो जाता है, और तब तक अगर production rate साल आना 30 Aircrafto तक पहुँचा जाता है तो एक तरीके से आफ कह सकते है कि इसके बाद भी कम से कम साड़े तीन साल इन Aircrafto के production बरकरार रहेगा, और साड़े तीन साल का मतलब यह है कि कम से कम साल 2021 बतीस तक यह तेजस Mark 1A Aircrafto के production line भारत में बरकरार रहेगा, पर दोस export order को पूरा करने के लिए इस्तमाल होगा तो उही पर बाकी के हिस्से भारत के जुरौतों को पूरा करेगा, और दोसो इसका मतलब यह है कि शायद एक दो साल और अधिक इन Aircrafto के production इंडिया में बरकरार रखा जाए, पर दोसो यह सभी चीज़ डिपेंड करता है कि भारत क export order में कितने Aircrafto का order मिलता है, हाला कि दोस्तों अंदाजा तो यही लग रहा है कि शायद 20 से लेके 50 Aircrafto तक order भारत को मिल सकता है, और अगर इतने भी Aircrafto का order मिल जाता है, तो इन orderों को पूरा करने के लिए भारत को करीब करीब 2 साल के समय लग सकता है, मतलब साल 2000, 33-34 तक इ आसानी से extend किया सकता है, हाला कि वो ही पे तेजस Mark2 Aircrafto का production तब तक शुरू हो जाएगा, और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि तेजस Mark2 Aircrafto का production साल 2030-31 तक शुरू हो, मतलब तब तक दोस्तों भारत में दो अलग-अलग parallel production में एक साथ कई 100 Aircrafto का निर्मान होगा, और द से 25 Aircrafto का निर्मान करेगा, जो कि दर्शाता है कि साल 2035 के आसपास भारत एक ऐसे situation में आ जाएगा, जब भारत में सालाना 60-70 के संख्या में स्वधिशी Aircrafto को एक साथ अलग-अलग parallel production facilities में तैयार किया जाएगा, दोस्तों आप लोग को क्या लगता है कि भारत को तेजस Mark1 Aircrafto के additional order के बाद क्या, किसी विदेशी वायू सेना से कोई एक बड़ा order मिल सकता है, कॉमेंट करके अपने राय अबश्य बताईए, दोस्तों आजके इस वीडियो को एही पही करते समाफ, किसी और एक दिन, किसी और एक वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए, जैहिंद वं देमातर हम